नमस्कार दोस्तों, आयुर्वेद शाला चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज हम आपके लिए जो विषय लेकर आए हैं वो है slip disc. Slip disc में जो दर्द की समस्या बनती है आखिर होता क्यों है, उसके बारे में आज आपको बताएंगे। तो आप ये देख रहे हैं, ये है रीढ़ की हड्डी। इसी में ही जब कोई प्रॉब्लम आती है तो जब आपको दर्द की शिकायत बनती है, या आपको नीचे या बीच में या ऊपर कहीं भी कोई आपको फॉल्ट बन जाता है रीढ़ की हड्डी में, तो आपको दर्द की शिकायत बन जाती है। तो इसमें आगे चलते हैं, बताते हैं वो कैसे होता है। आप इसमें देख रहे होंगे, आप इसमें ये डिस्क देख रहे हैं, ये छोटे छोटे आकार की, जैसे कैरम बोर्ड आपने जीवन में खेला होगा तो उस आकार की गोटियाँ होती हैं, ये गोटियों के बराबर, जिसमें जो है फ्लूइड भरा होता है, एक लिक्विड होता है, और जब वह लिक्विड बाहर आता है तभी दर्द की शिकायत बनती है। अब आप ये देखिए, इसमें ये नॉर्मल है डिस्क, इसके अंदर ये फ्लूइड भरा हुआ है जो आप ये पिंक कलर का देख रहे हैं, और ये डैमेज है जिसमें फ्लूइड बाहर आया है और ये तंत्रिका तंत्र को टच कर रहा है, तो यहाँ पे दबाव पड़ रहा है तंत्रिका तंत्र के ऊपर, इस कारण से दर्द की शिकायत बन जाती है, स्वेलिंग की समस्या हो जाती है। आप इसमें देख रहे हैं रीढ़ की हड्डी में ये डिस्क, डिस्क करता क्या है, क्या काम है इसका। इसका काम है कि अगर आप किसी तरह का कोई भी हैवी वजन उठाते हैं तो रीढ़ की हड्डी पे दबाव पड़ता है, तो ये एक स्प्रिंग की तरह काम करता है, पंप की तरह काम करता है, जिससे हड्डियां आपस में रगड़ ना खा पाएँ और ये आपकी हड्डियों को बचा के रखता है। किसी तरह का भी कोई भी दबाव होता है, प्रेशर बनता है रीढ़ की हड्डी पर, तो ये उसे कंट्रोल करके रखता है, तो ये उसका काम होता है। अगर यही डैमेज हो जाती है तब आपको Slip Disc की प्रॉब्लम आ जाती है। आप ये जितनी तंत्रिकाएं देख रहे हैं, ये आपको रीढ़ की हड्डी के अंदर से जो है जाती हैं, खोखली होती है, बीच में से खाली होती है। तो ये आप नीचे के हिस्से में देख रहे हैं, अगर आपको यहाँ पे कहीं नीचे प्रॉब्लम आती है रीढ़ की हड्डी में तो आपको दर्द की शिकायत पैरों में बन जाती है। अगर आपको ऊपर कोई प्रॉब्लम आती है डिस्क में तो आपको हाथों में जो है दर्द की शिकायत लगातार बनी रहेगी। इसी तरह से आपको बीच में अगर कहीं प्रॉब्लम आ जाती है तो आपको पसलियों में दर्द की शिकायत बन जाएगी। आखिर ये दर्द बनता क्यों है, इसके बारे में भी आपको बताएंगे, क्या कारण हो सकते हैं। जैसे कि आप देख रहे हैं, अगर आप अनुचित वजन उठाते हैं, यानी आप अपनी क्षमता से ज़्यादा वजन उठाते हैं, तो रीढ़ की हड्डी पे दबाव पड़ता है और दबाव पड़ने के कारण आपका डिस्क डैमेज हो जाता है। डैमेज होने के कारण क्या होता है, फ्लूइड आपका बाहर आ जाता है और तंत्रिका तंत्र पे दबाव डालता है, इस कारण आपको जो है डिस्क प्रॉब्लम हो जाती है। इसके कुछ और भी कारण हैं, जैसे आप काफ़ी देर तक ऑफिस में काम करते हैं, बहुत लंबे समय तक बैठे रहते हैं, लेकिन जब आप उठने की कोशिश करते हैं और कमर में दर्द की आपको समस्या बन जाती है, यानी खिंचाव होने लगता है, तो इस कारण से भी डिस्क प्रॉब्लम की समस्या बन जाती है।
इसके साथ दुर्घटना यानी किसी तरह की चोट लग जाना, अगर आपको रीढ़ की हड्डी में किसी प्रकार से कोई चोट लग जाती है, डिस्क डैमेज हो जाती है, तो आपको डिस्क प्रॉब्लम की शिकायत यानी समस्या बन जाती है। इसके अलावा और भी कुछ कारण हैं, जैसे अत्यधिक मोटापा। अत्यधिक मोटापा यानी शरीर में ज़्यादा वजन बढ़ जाने के कारण रीढ़ की हड्डी में दबाव बन जाता है और उस दबाव के कारण डिस्क प्रॉब्लम की समस्या बन जाती है। और जैसे जैसे व्यक्ति की उम्र बढ़ जाती है यानी बढ़ने लगती है तो ये समस्याएं देखने को ज़्यादा से ज़्यादा मिल जाती हैं। अब इसके लक्षण क्या हैं, उसको कैसे पहचान सकते हैं आप? आप उसमें पहले देखेंगे कि अगर आपको चलने में किसी प्रकार की कोई दर्द होती है, जैसे कमर में दर्द की शिकायत बन जाती है, तो आप समझ लीजिए कि आपको Slip Disc की प्रॉब्लम है। इसके अलावा और भी कुछ हैं, जैसे कि पैर उठाने के साथ दर्द की शिकायत। अगर आप खड़े हैं और आप पैर उठा रहे हैं, पैर उठाते वक्त आपकी रीढ़ की हड्डी में दर्द है, तो समझ जाइए आपको Slip Disc की प्रॉब्लम है। और इसके अलावा अगर आप लेटे हुए हैं एक ही स्थान पर, आप हिल रहे हैं, डुल रहे हैं, तो इसमें अगर आपको कमर में दर्द की शिकायत बन जाती है तो समझ लीजिए आपको ये समस्या बनी हुई है। और आप जब खड़े होते हैं और खड़े होने के बाद आपको तीव्र यानी तेज आपकी कमर में दर्द बनता है, तो समझ लीजिए आपको Slip Disc की समस्या बन चुकी है। और इसकी एक और पहचान है, जहाँ भी दर्द की शिकायत बनती है तो वहाँ पे झुंझुनाहट सी बनी रहती है, दर्द की शिकायत बन जाती है, वहाँ पे जलन और सूजन की समस्या हो जाती है। यह भी इसका एक मुख्य लक्षण है। अब इसका समाधान क्या है, इसे हम कैसे ठीक कर सकते हैं, उसके बारे में बात करते हैं। उसमें हमें लेना क्या है, आपको लेना है अश्वगंधा 50 ग्राम, रासना लेना है 30 ग्राम, सौंठ 30 ग्राम की क्वांटिटी में, गोरखमुंडी 20 ग्राम की क्वांटिटी में लेना है, विधारा लेना है 30 ग्राम की क्वांटिटी में। कागज़ पेन ले लो, लिख लो अगर भूल जाओ तो। इसी के साथ आपको लेना है सुरंजन। सुरंजन लेना है 50 ग्राम की क्वांटिटी में, बिदारीकंद 30 ग्राम लेना है आपको, शिलाजीत 10 ग्राम की क्वांटिटी में लेना है और गिलोय सत्व लेना है 30 ग्राम। टोटल सबकी जो मात्रा होती है कुल मिलाकर 280 ग्राम होती है। अब ये पूरा नुस्खा आपके सामने हमने लिख के बताया है, क्वांटिटी आपको बताई है। ये इतना कामयाब नुस्खा है, अगर आपको या आपके किसी जानकार को अगर ये समस्या है तो इस नुस्खे को तैयार करके आपको जो है बिल्कुल एकदम बारीक पाउडर फॉर्म में तैयार करना है खाने लायक, और रोगी को खिलाएं तो कमर से संबंधित जितने भी दर्द हैं Slip Disc के अलावा भी, वह भी ठीक हो जाएंगे। अब इसकी विधि बताते हैं कि किस तरह से आपको ये यूज करना है। आपको यूज करने का जो तरीका है वो 3-3 ग्राम रोज़ सुबह और शाम, दिन में 2 बार लेना है और ये दूध के साथ लेना है आपको। और ये आपको थोड़ा लंबे समय तक लेना है क्योंकि ये आयुर्वेदिक नुस्खा है। Ayurveda में जितनी दवा इस्तेमाल होती है उनके रिजल्ट धीरे-धीरे आते हैं, लेकिन ये बहुत कामयाब नुस्खा है। इसे बंद ना करें, आप अपना पूरा इलाज करें।
इसके कोई दुष्परिणाम नहीं है, कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। इसका इस्तेमाल करके आप अपने रोग को ठीक कर सकते हैं। इसी के साथ आप कोई भी अपनी अंग्रेजी दवाइयाँ यूज़ कर रहे हैं या तेल मालिश लगा रहे हैं तो इस दवाई का उपयोग उनके साथ कर सकते हैं, जिससे आपकी समस्या जल्द से जल्द ठीक हो जाएगी। और इसके अलावा आप जब भी जो है इस दर्द से या परेशानी से काफ़ी परेशान हैं तो आपको समतल स्थान पर ही सोना चाहिए। इस बात का आपको विशेष ध्यान रखना है, किसी गद्दे का उपयोग नहीं करना है, किसी प्रकार का वजन न उठाएं, ज़्यादा तेज़ ना चलें, किसी ऊंचे नीचे स्थान पर पैर ना रखें। और अब सबसे ख़ास बात, अगर यह है समस्या किसी भी को भी है, ज़रूरतमंद लोगों को इस ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो शेयर करें जिनको ये समस्या है। और अगला वीडियो जिस विषय पर आपको बनवाना है वो कमेंट बॉक्स में अपना मैसेज छोड़ दीजिए, उसी पे आपको जो है वीडियो बना के दी जाएंगी। हमारा जो है पिछला वीडियो आप लोगों ने बहुत ज़्यादा पसंद किया है, बहुत ज़्यादा लाइक किया है। हमारा इस वीडियो को भी आप ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। जब आप हमारी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करते हैं तो हमारा भी मनोबल बढ़ता है और आपके लिए ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो बनाने का मन करता है। हमसे जुड़ें, Ayurveda को अपनाएं और स्वस्थ जीवन पाएँ। हमारा अगला वीडियो देखने के लिए बेल आइकन का बटन ज़रूर दबाएं। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि आयुर्वेद शाला है Ayurveda की पाठशाला। नमस्कार।